Everyone this is Puru janutharia. हमने एक सेशन स्टार्ट किया था जिसमें अपन सिक्स टू नाइन हिस्ट्री की NCERT कंप्लीट कराने वाले थे। क्लास सिक्स हिस्ट्री की NCERT कंप्लीट हो चुकी है, अभी क्लास सेवन NCERT स्टार्ट होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नए राजवंशों का उदय। सातवीं सदी आते आते उपमहाद्वीप में विभिन्न राजवंश उभरे। बड़े भूस्वामी तथा योद्धा सरदार अस्तित्व में आ चुके थे। सामंत खुद को महासामंत, महामंडलेश्वर, पूरे मंडल का महान स्वामी घोषित करने लगे थे। आठवीं सदी के प्रारंभ में दक्कन में राष्ट्रकूट प्रधान दंती दुर्ग ने अपने स्वामी चालुक्य को परास्त कर राष्ट्रकूट राजवंश स्थापित किया। हिरण्यगर्भ अनुष्ठान, सोने का गर्भ, ब्राह्मणों की सहायता से कराया गया अनुष्ठान, जिससे याजक जन्मना क्षत्रिय न होते हुए भी क्षत्रिय के रूप में द्वारा क्षत्रियत्व धारण कर लेता था। ठीक है, हिरण्यगर्भ अनुष्ठान होता था जिससे क्या है कि ब्राह्मण एक अनुष्ठान करवाते थे। अगर कोई जन्म से क्षत्रिय नहीं है तो इस यज्ञ के द्वारा, अनुष्ठान के द्वारा जो है वो क्षत्रिय का रूप धारण कर लेता था। उदाहरण के लिए कदम, मयूर शर्मन और गुर्जर प्रतिहार हरिचंद्र ब्राह्मण क्रमशः कर्नाटक और राजस्थान में। प्रशासन, नए राजाओं ने महाराजा दिराज, त्रिभुवन, चक्रवर्तिन इत्यादि उपाधियाँ धारण की। सामंतों, किसानों, व्यापारी तथा ब्राह्मण संगठनों की सत्ता में साझेदारी होती थी। किसानों, पशुपालकों, कारीगरों तथा व्यापारियों से लगान के रूप में राजस्व की वसूली। नोट, तमिलनाडु के चोल राजवंशों के अभिलेख 400 से अधिक करों की चर्चा करते हैं। वेट्टी, जबरन श्रम या कदमाई भू राजस्व प्रमुख था। प्रशस्तियाँ और भूमि अनुदान। प्रशस्तियाँ ब्राह्मणों द्वारा राजाओं की प्रशंसा में रचित होती थीं। ग्वालियर एमपी से प्रतिहार नरेश नागभट्ट की प्रशस्ति संस्कृत में मिली है। राजा प्राय ब्राह्मणों को ताम्रपत्रों पर अभिलिखित भूमि अनुदान से पुरस्कृत करते थे। बारहवीं शताब्दी में कल्हण द्वारा संस्कृत काव्य राजतरंगिणी की रचना की गई, जिसमें कश्मीर पर शासन करने वाले राजाओं का इतिहास दर्ज है। धन के लिए युद्ध। राजवंश का आधार क्षेत्र विशेष था। राजा दूसरे क्षेत्रों पर नियंत्रण का प्रयास करते थे, जिनमें गंगा घाटी में कन्नौज नगर पर अधिकार संघर्ष प्रमुख था। त्रिपक्षीय संघर्ष। कन्नौज पर नियंत्रण हेतु गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पालों के बीच, मतलब गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पालों के बीच हुआ था त्रिपक्षीय जो संघर्ष हुआ था। अफगानिस्तान के गजनी का सुल्तान महमूद नौ सौ संतानवे से 1030 तक ने मध्य एशिया के भागों, ईरान और उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भागों पर नियंत्रण किया था। उसने अनेक मंदिरों जैसे गुजरात के सोमनाथ के मंदिर में लूटपाट की।
किताब अल हिंद अल बरूनी की रचना है। महमूद के आदेश पर उपमहाद्वीप का लेखा जोखा है इसमें। चौहान वंश, दिल्ली और अजमेर के आसपास गुजरात के चालुक्यों तथा पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गहड़वालों से संघर्ष। पृथ्वीराज तृतीय चौहान शासक था। ग्यारह सौ इक्यानवे में सुल्तान मोहम्मद गौरी को हराया, परंतु ग्यारह सौ बानवे में पराजित हुआ। कालखंड ग्यारह सौ अड़सठ से लेकर ग्यारह सौ बानवे तक। चोल राजवंश उरैयूर से तंजावुर तक। कावेरी डेल्टा में मुदलियार की सत्ता कांचीपुरम के पल्लवों के अधीन थी। उरैयार के चोलीय राजवंश चोलवंशीय प्राचीन मुखिया परिवार के विजयालय ने नौवीं सदी के मध्य में मुदलियारों को परास्त कर डेल्टा पर कब्जा किया तथा उसने तंजावुर शहर एवं निशुंभ शूदिनी देवी का मंदिर बनवाया। विजयालय के उत्तराधिकारियों ने दक्षिण और उत्तर के पांड्य और पल्लवों को जीता। राजराज प्रथम नौ सौ पिचासी में राजा बना, जो सबसे शक्तिशाली चोल राजा था। राजेंद्र प्रथम राजराज का पुत्र, गंगा घाटी, श्रीलंका, दक्षिण पूर्व एशिया पर हमला, जल सेना का निर्माण किया था राजेंद्र प्रथम ने। भव्य मंदिर एवं कांस्य मूर्तिकला चोलकालीन। राजराज और राजेंद्र प्रथम ने तंजावुर तथा गंगईकोंड चोलपुरम में अनेक मंदिर बनवाए। तो तंजावुर में और गंगईकोंड चोलपुरम में राजराज और राजेंद्र प्रथम ने बहुत सारे मंदिर बनवाए। मंदिर सिर्फ पूजा आराधना के स्थान ही नहीं, बल्कि आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र भी थे। मंदिरों के आसपास पुरोहित, मालाकार, बावर्ची, मेहतर, संगीतकार, नर्तक इत्यादि की बस्तियाँ थीं। मंदिर शिल्प केंद्र के रूप में उभरे। उत्कृष्ट कांस्य प्रतिमाएँ चोल मंदिरों की विशेषता थी। देवी देवताओं के साथ भक्त भी। कृषि और सिंचाई। कावेरी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरने से पूर्व कई शाखाओं में बढ़ जाती है, जो जल निक्षेपण द्वारा उपजाऊ भूमि का सृजन करती है। इन शाखाओं पर तटबंध बनाकर नहरों द्वारा खेतों को जोड़कर सिंचाई की जाती थी। कुएँ एवं सरोवर भी सिंचाई के प्रमुख साधन थे। तमिलनाडु के आसपास कृषि काफी विकसित थी।
चोल प्रशासन और किसानों की बस्तियाँ, नाडु गाँवों का समूह। ग्राम परिषद तथा नाडु न्याय करने और कर वसूलने का काम करते थे। नाडु के कामकाज पर बेलाल जाति के धनी किसानों का नियंत्रण था। धनी भूस्वामियों को सम्मान स्वरूप उपाधियाँ तथा राजकीय पद दिए जाते थे, जैसे मुवेंद वेलन, तीन राजाओं को अपनी सेवाएँ प्रदान करने वाला वेलन या वेलम या किसान, वेलन या किसान। उरैयार ये प्रधान, अरैयार ये प्रधान होते थे। भूमि के प्रकार की बात की जाए तो वेलन वगाई, गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि, ब्रह्मदेय ब्राह्मणों को उपहार स्वरूप दी गई भूमि, साला भोग विद्यालय के रखरखाव के लिए भूमि, देवदान त्रून मटुकनी मंदिर को उपहार के रूप में दी गई भूमि, पल्ली चंदम जैन संस्थानों को दान दी गई भूमि, नगरम व्यापारियों का संघ शहरों में प्रशासनिक कार्य का संपादन करते थे ये। तमिलनाडु के चिंगटपुट ज़िले के उत्तर मेरूर से प्राप्त अभिलेख ब्राह्मणों की सभा के संगठन के प्रारूप का वर्णन करते हैं। सभा कई समितियों में विभक्त थे, जिनके दायित्वों में सिंचाई के कामकाज, बाग बगीचे, मंदिर की देखरेख प्रमुख थी। समिति सदस्यों का चुनाव लॉटरी से किया जाता था। अन्यत्र तांग वंश चीन सातवीं से दसवीं सदी तक। राजधानी थी शियान, दुनिया के सबसे बड़े नगरों में से एक, जहाँ तुर्की, ईरानी, भारतीय, जापानी और कोरियाई आया जाया करते थे। तांग साम्राज्य में नौकरशाही परीक्षा के माध्यम से नियुक्त होती थी। अधिकारियों के चयन की यह व्यवस्था 1911 तक कायम रही। फिलहाल के लिए इतना ही, आगे की चर्चा अपन अगली वीडियो में करेंगे। Thank you.